हेलो एंड वेल्कम फुट दैस्टूडियो टेडर्स हैविल्स को आज के दिन हमने ट्रेट किया था एड़ अपने प्राइवेट गुर्प में मौनिंग में हमने इसका लेवल मार करके शेर किया था शॉट सेलिंग करनी है कहां से करनी है एक एक चीज मिनिट बाइव मिनिट वहाँ पर हम अप्डेट करते चले जा रहेते सभी लोगों ने ट्रेट किया काफी अच्छा प्रॉफिट्स आज मेंबर्स ने अचीव किया सप्लाई एंड डिमांड के कॉंसेप्ट को आज के दिन हम लोग समझेंगे आज के जो ट्रीड एक्जेक्यूट किया इसकी पीछ हैवेल से अंदर हाई इसके बाद ने लोग आया कल के सेशन में लो यहां से सीधे फिर सीधे फिर गिर गया था नीचे की तरफ यहां तक आग्या था अब कल के सेशन में क्या हुआ कि प्रैस ने यहां पर अपना एक बेस बनाया मतल vivid को आज कि दिन इसने ब्रेक आउट किय जिसको की पूरी तरह सम्में कैच करने की कोशिश की यहां से प्राइस फिर सिधे गिर गया था अभी इस कॉंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे वॉल्यूम के साथ में क्योंकि जब ब्रेकाउट सम्में देखे थे या इवन जो रिट्रेस्टमेंट थी वहां पर भी किस प्राइस हम लोग वॉल्यूम को देखे जैसे देखे बेजबना बेजबन के सिधे नीचे की तरफ गिर गया वीडियो के इन्फरमेटिव लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजागा नीचे प्यारा सा कॉमेंट कर दिजागा और अगल चैनल पर पहली बार आए थे कि द्लिक हगे सब्रीक है सब्सक्री harp करने के बाद में प्राइज ने सीधा मूर्य हमको कि तरफ दिखाया जब प्राइस के अंदर में देखे दिखने लगा हमको कि कर दो हो रहा है तो चुप चाफ हमने यहां से एक्जिट मार दी लग रहा था कि प्राइस हमार और नीचे की तरफ गिरेगा होल्ड भी करवाई थी कॉन्टी बस जितनी भी कॉन्टी इस थी हमारी जैसे ट्रेट बुक अपनी उपन कर लेते हैं सो लगभग 870 और बुक अपन करते हैं 879 कॉन्टी थी हमारे पास 869 मौनिंग में ओर्डर को लेकर के कुछ घड़बड़ यह थी तो जिस पॉइंट पर हम एंटर की है थी उसी पॉइंट पर हम यहां से एक्जिट हो गया वापस से फिर 869 कॉन्टी का ओडर में लगाया 1190 प इपने प्रॉफिट की 1174.15 पर जितनी कॉन्टी थी सारी की सारी में वापस से बाइ कर ली थी सो वापस से एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं पॉफेक्ट एक ठीक ठाक मुवेंट जैसे कि आप देखो गए निफ्टी बैंक निफ्टी इन में सभी में जो मुवेंट थी अपसाइड की तरफ की थी हाँ लास्ट के टाइम में प्राइज हमारा नीचे की तरफ गिरा पोजिशन बुक देखेंगे ओवराल जमारा आज का प्रॉफिट है थर्टीन थाजन सेवनेट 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 सेवनेटी रूपी सिक्टी फाइव पैसे का ओवराल अगे बढ़ते हैं वीडियो में एक एक चीज देखे समझने की कुशिश्च करेंगा और काफी मेहनत लगे आज के इस प्रिजेंटेशन को बनाने में और जिस तरह से हम आपको चीजों को समझाएं तो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो अपने प्राइव लेवल सकंदर लेवल ब्रेक होते हैं यहां पर सभी लोगों ने शॉट सेलिंग की फिर से देखिए प्राइस 1190-1990 को ब्रेकाउट कर देने के बाद में फिर सीधे 1183 पर वापस आ गया था तो यहां पर हमने क्या किया था ना कि कुछ क्वांटीज यहां पर निकलवा दी बाकी की क्वांटीटी को होल्ड करने के लिए बोला था सो अभी और गरेगा यह भी साही चीज़े बोल दी बारा सो बारा बचकर यह तालिस में देखिये हो रहा है और मॉनिंग में साधे दस के आसपास एक्वा था को इम लाकर करके दो तीन घंटे इवन चार-चार घंट अच्छा मूब दिखाया और यह आएंगे कब जब धीरे-धीरे करके बस प्रैक्टीशर जितनी देर तक हो सगे मार्के में बस प्रैक्टीशर की तौर पर काम करो प्रॉफिट्स आएंगे हैंड़ेट एंड और परसेंट बढ़ते आगे को टॉपिक पर शुरुआत में क्या हुआ है एक रैली एक बेस और एक ड्रॉप मार्किंग सारी डिलीट कर देते हैं विकॉज एंट्रेस टॉप लोगों ने देखी लिए हैं प्रैस देखिए ऊपर से नीचे की तरफ गिरा एक रैली दिखाई पड़ी हमको लोस यहां से प्रैस गिरा इसके बाद में में इस आपना के बेस बनाया हाई स लोज हाई लोज हाई हाई से प्रैस का घरे करना गिरने चां 一ने होता है यही रेली सें में हमें दिखाई पड़ते हैं इससे पहले कुछ चीज़ें ऐसी होंगे जिसको की ड्राइंग पर आपको समझना पड़ेगा इस ड्राइंग को बहुत अच्छी तरह से समझेगा और इसकी पिक्टर क्लिक कर लीज़ेगा यह बस जानी चाहिए आपको यह opposite बट यह one-sided हम आपको दिखाएंगे कि price में जैसे यह dip आई इसको बूलते हैं drop कि price किसी एक range तक मेरा drop हुआ dropping के बाद में price होता है न कि अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है तो कुछ इस तरह से retest करते हुए price नीचे की तरफ जाएगा अचानक से ऐसे यू नहीं चला जाएगा price को अगर गिरना है तो वो थोड़ा सा rally दिखाएगा इसके बाद में वो test करेगा इसके बाद में वापस से फिर price हमारा नीचे की तरफ गिरेगा फिर से थोड़े दिर यहाँ पर इसके अंदर retracement होगी वापस से price हमारा गिरेगा इसको समझने के लिए basically price action के अंदर कुछ terms use किया जाते हैं जैसे कि price अब up से downside की तरफ मेरा गिरा तो उसको बोलते हैं dropping again price ने यहाँ पर क्या किया अपना एक base फिल किया एक base बनाया and इस base पर basically होता क्या है इसको ही कहते है supply zone price आप यह imagine किजिए या फिर just common sense है कि अगर price हमारा गिर रहा है कहीं से या किसी एक level तक वो गिर के आया है या फिर upside की दरफ गया है तो रुकेगा कहाँ पर उसके अंदर जो base fill up होगा वो कहाँ पर होगा जरूरी है कि price का इससे पहले जहां पर उसने movement रोकी हो अपनी मतलब कि price का जिस जगह पर अपना previous support या resistance area हो वहीं पर price का supply zone होता है तो basically price हमारा जो drop हो करके जहां पर base लेता है वो एक supply zone माना जाता है कि यहां पर price आ करके आपका रुका अब यहां से जब price आपका नीचे की दरफ आएगा basically price एक जगह पर रुका और यहां से जैसे ही इसके अंदर breakout हुआ आपको price के breakout के साथ-साथ volumes के भी breakout दिख जाएंगे और फिर at a time जब price आपका base बना रहा होगा breakout से पहले यहां पर आपको volumes slow होती हुई नज़र आएंगे कम या ज़्यादा नहीं volumes slow होती हुई नज़र आ जाएंगे मतलब उसके अंदर आपको ठहराओ देखेगा बहुत बड़ी heavy volumes नहीं आपको दिखाई पड़ेंगे जब तक price आपका एक supply zone के अंदर work कर रहा है यहां पर आपको ठहराओ देखेगा volumes में और फिर से जैसे यह price ने breakout दिया यहां पर volumes के breakout हो जाएंगे यहां पर एक minute सी चीज़ देखने की यह होती है कि जब price हमारा breakout के बाद में retest करे तो जो volumes हैं यह कम होनी चाहिए मतलब कि ऐसा ना हो कि price ने selling भी कर दी और यहां से जब यह buying side में जा रहा है मतलब कि retest करने जा रहा है तो भी volumes की ज्यादा ही है आपको याद होगा last third या second वीडियो हमने अप्लोट किया था जहां पर इस तरह का concept हमने आपको समझाया था price मेरा upside की तरफ जा रहा है बड़ इसके अंदर volumes नहीं आनी चाहिए कम volume के साथ price हमारा retest करेगा और जैसे price हमारे basic support को break करेगा और retest करते हुए इस level तक पहुंचता है इसके अंदर again volumes के breakout आपको देखने को मिल जाएंगे और price सेम जगह से हमारा गिर जाता है नीचे के तरफ अजोप की समझ में आया होगा इतना बहुत मुश्किल नहीं है बट हाँ देखने के point of view मिलता है इस तरह से price में एक breakout हुआ अब जैसे कि यह drop हो गया dropping में क्या होता है इस वाली drawing को थोड़ा सा side में करते हैं drop में price drop हुआ एक base बनाया और base बना देने के बाद में यहां से price हमारा फिर से drop हो गया मतलब के drop base drop इसके बाद में होता है drop base rally drop base rally में क्या होता है basically कि price हमारा गिरा गिरने के बाद इसने एक जगह पर आकर कि support लिया और यहीं से इसके अंदर move upside का हो गया तो इसको क्या बोलते है drop base rally और just इसका opposite होता है rally base rally और rally base drop काफी सारा time चाहिए होगे इस सारे concepts को समझाने के लिए क्योंकि इस तरह से यहां पर volumes का भी काफी ज्यादा use होता है अभी के लिए आप सिर्फ इतना समझें कि drop base और drop इसको किस तरह से हम लोग read कर दें अभी जब हम example लेंगे तो rally base drop भी देखेंगे उसके अंदर simple यहां पर price section and volumes का ही use होता है price आपका एक जगे पर रुका हुए इसके अंदर volumes भी रुक्य हुई है आप दोड़ रहें या फिर आप cycle भी चला हो बहुत speed में बट जब आपको cycle अपनी mood नहीं होगे आपको दोड़ते दोड़ते अगर turn लेना होगा तो आप same speed में turn up नहीं करता है जो volumes जो होती है उनकी speed आपको कम दिखाई पड़ेगी और जैसे ही यहां पर इसका base पर time पूरा होता है वैसा ही price का movement आपको downside के तरफ दिख जाएगा तो यह तक theoretical part है अभी हम लोग चलते हैं charts के उपर जैसे levels के अंदर हमने आपको बताया सारी markings को delete कर देते हैं simply price के अंदर एक high लगा low high और price हमारा गिर गया अगें high और फिर से low यहां तक देखे price के अंदर एक dropping हुई और drop कर देने के बाद price हमारा इस जगे पर कहीं रुख गया एक supportive area बन गया इसका यहां से क्या होगा कि price हमारा base लेने लगा पूरी तरह से price ने एक movement बढ़ा समकूर नीचे की तरफ से दिखाया volumes जब आप देखोगे इस पूरे zone में तो आपको कम volumes नजर आएंगी price जब अपसे downside की तरफ हमारा गिरा है तो इसके अंदर volumes आप खुद देखिए कि कितनी ज्यादा volumes आ रही है यहां पर देखिए volumes के breakout हो रहे है इस यह कहता और बाद में जब price ने आपर base लेन अपना शु simply कल वाली अपनी इस एक candle को important candle माना इस वाले price को 1193 क्योंकि यहां पर कल का base बना हुआ था day time frame पर हम लोग जाएंगा तो day time frame की reading तो इसके अंदर already included है वो तो हमने किया ही है lower time frame पर हमने price को कैसे read किया यह चीज हो गए अब देखिए क्या हुआ आज की जो market रही है जैसे की 9.15 यहां से price हमारा शुरू हुआ और कल यह base बन चुका था अब अगर हमें trade execute करना तो अक यह तक आए तब हम trade execute करें तो जैसे ही price ने अपने कल के baseline पर आकर करके support लिया है price ने जब हमारी इस black वाली candle के नीचे जा करके हरकत करना start की मतलब कि closing हो गई और जब आप closing भी देखोगे तो volumes के साथ price ने यहां पर closing की closing के बाद में हमने देखा कि जब price हमारा retest हो रहा है मतलब जब price हमारा retrace कर रहा है तो यह जा तो upside की तरफ रहा है बट इसके अंदर volumes कम हो रही है एक तो already यह हमारी baseline हो गई baseline को price ने volume के साथ break किया और जो retracement हुआ यह low volume के साथ price हमारा retrace हो गया सो simply हमने क्या किया है कि यहां पर अपना एक trade execute किया अभी hevels में चलते हैं हम लोग daytime frame पर अभी इसके दो-तीन example हम लोग और लेंगे दूसरे-दूसरे stocks पर ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ hevels पर ही जैसे कि यहां पर देखिए hevels को अब एक बार daytime frame पर भी देख लीजे यहां पर यह swing बन रहा है मेरा यह जो green वाली candle का मेरा low point है यहां पर swing बन रहा है तो कहीं न कहीं एक positive closing है इसके बाद में देखिए price हमारा फिर से नीचे की तरफ गिरा इसने कोशिश की थी कि यह जो green वाली candle है जिसने gap down opening दी थी इसके बाद में यूपर चली गए है price ने कोशिश की कि इस green वाली candle का चलो low break किया जाए price नीचे की तरफ आया बट फिर से देखी price ने क्या क्या है इस black वाली candle की range के अंदर जाकर के ही यहां पर सारी कि सारी closing हो रही है और price ने फिर एक सीदे high लगा दिया हाई लगाने से पहले पहले price ने जिस एक candle के थूरू low लगाया था वो candle मेरी यह वाली थी वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है सो कोशिश करिए अगर पूरा वीडियो देखे विकॉस जो भी चीज हम यहां पर समझा रहे ना सारी कि सारी अगर आप live market में apply करोगे तो बहुत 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 help आपको मिलेगी इससे एक ये single swing बना हमारा अब इस swing पर क्या हुआ क्योंकि ये तो important है ना यही वो सबसे last वाली candle थी जो high से पहले price ने एक low लगाया था इस वाली candle के दूरू मतलब के 25th of July के पास में आगे चल करके price ने क्या क्या है कि इसी level पर क्योंकि ये तो swing point है ना यही से price ने एक high movement हम लोगों को दिखाया था upside की तरफ ऐसा और वापस से price हमारा इस green वाली candle के just low पर रखा हुआ है देख रहे हैं day time frame की reading को भी हमने इसके अंदर include किया और lower time frame पर जैसे हमने drop, base and drop की theory को भी इसके अंदर use किया अब क्या हो रहा है कि अभी दो दिन पहले इसका result निकला है, जैसी कि अभी दो दिन पहले क्या हुआ है, हैवल्स का result निकला, result कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन market up move दिखाएगी या down move दिखाएगी, ये result तैय नहीं करते अच्छा move आने के बाद भी price आपको downside की move दिखा सकता है, इसमें फिर दूसरे तरह के systems का use करते हैं हम लोग trade execute करने के लिए या even इसका trend identify करने के लिए, बुरे result के बावजूत price में high movement आप देख सकते हूं कि price gain कर रहा है, अच्छा result है तो भी price हमारा गेर रहा है, इसके पीछे भी कुछ ना कुछ reason होता है और बड़े reason होते हैं, अभी उन reasons को side में रखते हैं हम लोग, simply day time same के reading को hevels में आगे की त देखने को मिल सकता है अगर results आ रहा है तो, ठीक है, मतलब कि price के अंदर की strength है वो हमें 19th of October से समझ में आ रही है, और results आने से पहले market ने जो swing लगाया है वो ये वाला area है, मतलब कि 13th of October की candle, अब हम इस वाली line को कर देते हैं, delete, मेरे पास ये एक range निकल आई, ये पूरा area प्राइज ने ये वाले जो swing लगाया, अब देखे, swing को read करना है, प्राइज ने ये वाले जो swing लगाया, इस swing के बाद में हुआ कि price का ये वाला swing और यहां से price मारा रूग गया, अब अगर इसको upside की तरफ जाना है तो ये चला जाना, ये तो अल्रेडी एक support area है मेरा, अब अगर इसको उपर की तरफ जाना तो ये चला जा, बड़ प्राइज ने किया किया कि हमारी इस वाली candle का low break कर दिया, इसके अंदर down move तो हमें कल से ही मालूम है कि Hevels weak है, last week हमने Hevels के अंदर दो trade execute किये थे, और दोनों के दोनों trades का reason हमने आपको बताया था, और दोनों ही दिन short selling किये थी, कल के दिन भी market ने क्या किया कि कल ये important level पर था, moves कुछ बहुत अच्छे या बहुत खास move के में expectation कर नहीं रहे थे, लेकिन आज वापस हमको हमारी इसी level पर मिला, अपने group में सभी लोगों को हमने Hevels आज के दिन trade कराया, काफी बड़ा बड़ा profit सभी और जैसे ही price ने हमारी baseline को morning में break किया, वैसे हमने यहाँ पर इसको trade कर दिया, simple सी चीज है, entries हमने यहाँ पर ले लिए, और जो उस वक्त के swing थे, मतलब कि मेरे trade execute करने के पहले के आप देखोगे, तो 1194 से थोड़ा सा यहाँ कहीं हमने अपना stop loss रखा, and targets जो अपने book किये, वो यहाँ पर अपने targets book कर लिये थे, मालूम था कि यहाँ से price हमारा और नीचे की तरफ जाएगा, because volumes के जिस तरह के structure समको नजार आ रहे थे न, volume रुखने वाली नहीं थे, नहीं price रुखने वाला था, तो बड़ी-बड़ी volumes आ यह price का structure भी बड़ा बना, मतलब बड़ा move आपको Hevels के अंदर देखने को मिला है, लेकिन बहुत ज्यादा लालज भी अच्छा नहीं है, price में movement आने वाली थी, so हमने उसको एक side में रखा, जितना हो सकता है, अपने management के according एक sufficient profit हमने बुकिया और चुपचा बाहर हो गया, अब इसके बाद market को जो करना है करने दिजे यह तो overall हमारी analysis रही है, Hevels की, and Hevels में किस तरह से हमने supply and demand की theory को use के यह भी हमने आप लोगों के साथ clear कर दिया, अब देखिए पूरी तरह से naked chart है, कोई marking नहीं इसके उपर, को indicator नहीं है, अब अगर हमें price को read करना है, तो मुश्किल होगी आपको read करने में, कि कैसे read करें काफी सारी techniques होती, जिसमें से एक technique supply and demand zone के, तो उसका use हम आज के दिन कर रहे हैं, अम बुझा cement को simply आप day time frame के उपर लियाओ, day time frame पर यहाँ पर कोई candle निकाल लेंगे कोशिश कीज़े, कोई भी एक simply candle, अब देखिए यहाँ पर अगर हम कुछ नहीं करते हुए, इस green वाली candle की range के अंदर में ही travel कर रहा है, है न, मतलब कि इस green वाली candle के थूँ अगर हम price को rate करते हैं, तो क्या कर सकते हैं, just एक example ले करके चलते हैं, क्योंकि इस से भी जादे important है candle है, इस पूरे zone के अंदर, अब यह marking हमने कर ली, lower time frame पर आप आजाओ, lower time frame पर, अब यहाँ से हम resistance का area है, यह resistance का point है, price यहाँ से आपको बार बर दिख रहा है कि drop हुआ है, कई बार यहाँ से drop हुआ है, अब एक highs, high, high के बाद में price हमारा गिर गया, high, फिर से गिरा price, high, यहाँ पर आया, फिर से देखे price उपर चिला गया, मतलब कि यह एक rally करता हुआ price हमारा upside के तरब गय यहाँ पर हमने क्या देखा, कि price एक zone बना रहा है, lows, highs, lows, है न, मतलब एक rally, यहाँ से अप यहाँ से ले लो, एक rally, rally के बाद में एक base बना, अब base के पास में हो क्या रहा है, कि price हमारा रुका हुआ है, जो चीज़ अभी हमने आपको बताई, कि देखे price जब high लगा रहा है तो इसके अंदर volumes बढ़े हुए हैं, तब यहाँ पर highs लग रहा है, वापस से price ने जब अपना एक base बनाया, क्योंकि देखे price यहाँ पर हमारा गिरा न, गिरने के बाद में एक base बना, इस zone के बाद से फिर आप देख रहा होगे कि base create हो रहा है, अब इस base बनने के process में आप volumes कम हो रही है, यहाँ तक भी जो volumes है अपनी वो कम हो रही है, जैसे ही price हमारा हमारे इस वाले level को नीचे की तरफ ब्रेक कर रहा है, ब्रेक आउट हुआ, ब्रेक आउट की बाद में जब price हमारा retrest होने गया तो volumes कम है, फिर से देखे selling की volume आ गए है, यानि के volumes ज्यादा हा र Rally, Rally के बाद में price ने एक base बना दिया, इस base के breakout पर volumes का किस तरह से हम लोगे यूज़ करें, देखे, volume का breakout, फिर से यहाँ पर volume का breakout, और जब price हमारा retracement दिखाने की कोशिश करा रहा है, तो retracement पर volumes कम है, और price upside की तरफ जारा है, मतलब कि यह exact और बहुत strong resistance level है, यहाँ से अगर गिरता है price यहाँ से, तो एक अच्छा move आपको देखने को मिल जाएगा, so simple simple से चीज़ें, price जो हमारा close हो है, हमारे इस range के नीचे ही जाकर के close हो जाए, so इस तरह से आपको price को rate करना कोई भी stock हो, कोई भी किसी भी तरह का price का movement हो, simple rally based rally, price का breakout हो रहा है, तो heavy volume से retracement हो कम volume के साथ, आप use करो, आप देखोगे कि आपकी accuracy day by day increase होगे, अभी एक example हम लोग ओल लेते हैं, Adani Ports, Adani Ports में देखे क्या हुआ, कि price ने यहाँ से हमें एक rally दिखाई, यहाँ पर, अप में जाते हुए price ने यहाँ पर कहीं एक zone बना दिया था, मतलब एक retracement का zone बना दिया है, तो देखे इसने क्या किया, कल के support area के पास में, price ने आज अपना एक base वरा दिया, low और यहाँ से देखे, base, और जैसे ही price ने हमारे low को break किया, आप यहाँ पर volumes कहर कर देखो किस तरह की हो रही है, कि जो breakouts है, breakouts आपको heavy volume के साथ देख रहा होगे, यहाँ से, यहाँ से, और जो buyers है, इनकी volumes कम है, वापा से देखे, price ने breakout किया, और जब यह upside के तरफ जा रहा तो volumes गिर रही है, volumes कम हो रही है, और फिर से देखे, price ने breakout किया, यानि कि volumes के भी breakout होगे, price का भी breakout हो गया, फिर से देखे, यहाँ पर green candle बन रही है, बट volumes कम है, फिर से देखे, green candle बन वॉलुम स्कम है ये सिम्टम होते हैं प्राइज के अंदर के कि ये अपशेट का मूओ दिखा सकते हैं दौन सैट का मूओ का का अफी सारे छोटे-छोटे टॉपिक है जिसको की समझना बड़ा ज़रूरी होता है अब रैली-बेस ड्री-ड्लोप बासे बहुत हैं यह साहे ची से आपके अंदर आप आएगी आपका जो एकाउंट है वो प्रॉफिट में निकलेगा बट रोज के रोज अपने सिस्टम को चेंज कर देना या फिर डी मोटिवेट हो जाना यह कोई हल नहीं होता यह कोई रास्ता नहीं है हम हर बार आप से कहते हैं आप हमेशा जो लॉस करत पहुंचाते हैं उनको लगता है कि स्टॉक तो बड़े इच्छे चलते चुरो इसी की option में काम करें आता नहीं है कुछ लेकिन वह option में जा रहा है काम करने के लिए नुकसान करते हैं फिर से वापस आते हैं कि नुकसान हो गया क्यों हो गया समझ में नहीं आ रहा है तो इस मिल ली होगे अभी श्याद हमको सही से ध्यान ने मंड़े या फिर ट्यूस्टे को श्याद मार्केट क्लोज रहेगी वह आप लोग देख ली जगा किस दिन मार्केट बंद रहते हैं तब नेक्स टेडिंग सेशन में हम लोग वापस से मिलते हैं तब तक के लिए गुडब